सो हेलो बच्चों, welcome back to the channel. तो आज बच्चों हम लोग ट्रिग्नोमेट्री का लेक्चर थ्री पढ़ेंगे और इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें पढ़ेंगे जो हमारे लिए शायद इस ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर में काफ़ी नई हैं। यानी ये सारे ऐसे कॉन्सेप्ट्स होंगे जो हमने पहले नाइन्थ और टेंथ में नहीं पढ़े हैं। ठीक है, तो चलिए लेक्चर की शुरुआत करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। आज जो बच्चों हम लोग बात करेंगे वो है extended definition of sine and cosine. ठीक है, तो समझेंगे कि एक तो डेफिनेशन हमने ट्रायंगल के फॉर्म में देखा था कि sine थीटा जो होता है वो हमारा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस हो जाता है, एंड सिमिलरली कॉस थीटा जो होता है वो हमारा बेस अपॉन हाइपोटेनस। ये हमने एक राइट एंगल ट्रायंगल में पढ़ा था। लेकिन एक और तरीका है, हम sine और cosine of any real number को डिफाइन करते हैं जिस तरीके से। ठीक है, तो आइए वो डेफिनेशन देखते हैं और उससे बहुत सारी चीज़ें ना क्लियर हो जाती हैं हमारे लिए। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए हमारे पास एक सर्कल है, ठीक है, let us say we draw this circle, ठीक है, और ये हमारा इस तरीके से एक्स और वाई एक्सिस दिया हुआ है। ठीक है, इस सर्कल पे मान लेते हैं हमारे पास कोई पॉइंट है और जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं एक्स कॉमा वाई। ठीक है, तो अगर हम इस पॉइंट को सेंटर से ज्वाइन कर दें तो ये कुछ इस तरीके का शेप बनेगा और इसको मैं एक ट्रायंगल में भी कन्वर्ट कर देता हूं। तो let us से ये हमारा ट्रायंगल बन गया। ये एंगल थीटा है और क्लियरली पॉइंट पी का जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है वो उस पॉइंट का वाई एक्सिस से डिस्टेंस होता है। तो यहाँ पे ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस है, तो क्लियरली ये जो डिस्टेंस होगा ये हमारा एक्स हो जाएगा और ये जो डिस्टेंस होगा ये हमारा वाई हो जाएगा। ठीक है, तो जो sine थीटा हम डिफाइन करते हैं, देखिए इसको भी हम बहुत अच्छी तरीके से उसी ट्रायंगल से रिलेट कर सकते हैं जो हमने राइट एंगल ट्रायंगल पढ़ा था। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हमने sine थीटा डिफाइन किया तो ये हमारा हो जाएगा sine theta is equal to distance of P, distance of P from x axis and upon radius of circle, radius of circle. यानी यहां से हमारे पास sine थीटा का डेफिनेशन आ गया। Distance of P from x axis हमारे पास कितना था, y, और रेडियस ऑफ सर्कल मान लेते हैं हमारे पास r है, तो ये y अपॉन आर हो गया। अब देखिए यहां से ना काफी सारी चीजें हम क्लियर कर सकते हैं। कैसे? हम जानते हैं कि y की जो वैल्यू, अगर पॉइंट P इस सर्कल पे घूमेगा या मूव करेगा तो y की वैल्यू कहां से कहां तक जा सकती है। देखिए y की वैल्यू अगर ये पॉइंट यहां होता है इस पॉइंट पे, तो y की वैल्यू जीरो होगी, है ना।
और धीरे धीरे जब y इस तरीके से बढ़ता जाएगा, पॉइंट इस तरीके से बढ़ता जाएगा तो y की वैल्यू बढ़ती जाएगी। फिर यहाँ पे y की मैक्सिमम वैल्यू r होगी। अच्छा, एक और चीज हम जानते हैं कि जब भी हम एक्सिस यानी कोऑर्डिनेट्स के फॉर्म में मेजरमेंट करते हैं, ठीक है, तो ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, तो इसमें x और y दोनों पॉजिटिव होते हैं। अब जैसे जैसे हम इस तरफ आएंगे, यानी हम सेकेंड क्वाड्रेंट में आ रहे हैं, तो सेकेंड क्वाड्रेंट में जब आते हैं तो हमारा x नेगेटिव हो जाता है, ठीक है, x नेगेटिव हो जाता है और y स्टिल पॉजिटिव रहता है, ठीक है। फिर थर्ड क्वाड्रेंट में आते हैं तो x भी नेगेटिव और y भी नेगेटिव, और फोर्थ क्वाड्रेंट में आते हैं तो हमारा x positive and y negative होता है। क्योंकि मेजरमेंट में हम लोग जब भी अप या फिर राइट जाके मेजर करते हैं तो वो मेजरमेंट हम लोग पॉजिटिव लेते हैं। जैसे एंगल के फॉर्म में हमने देखा था ना कि एंटी क्लॉकवाइज जब हम मेजर करते हैं तो वो मेजरमेंट पॉजिटिव लेते हैं, और जब क्लॉकवाइज मेजरमेंट करते हैं तो वो मेजरमेंट हम नेगेटिव लेते हैं। उसी तरीके से कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में जब भी हमें लेंथ मेजर करना हो तो अगर हम ओरिजिन से राइट या अप जाके लेंथ मेजर करेंगे तो वो मेजरमेंट पॉजिटिव होगा, और लेफ्ट या डाउन जाके मेजरमेंट करेंगे तो वो मेजरमेंट हम लोग नेगेटिव लेते हैं। तो ये बात हम ध्यान में रखेंगे। तो यहां से अगर हमने देखा कि y की वैल्यू मैक्सिमम कहां से कहां तक जा सकती है, तो y की मैक्सिमम वैल्यू r हो सकती है और मिनिमम वैल्यू यहां पे क्या हो जाएगी, माइनस are हो जाएगी। यानी ये जो y लाई करेगा वो हमेशा माइनस are से r के बीच में लाई करेगा, है ना। अब अगर इसको हम r से डिवाइड कर देते हैं तो हमारे पास Relation आ गया minus one less than equal to y upon r less than equal to one, है ना। और सिंस हमें पता है कि y अपॉन are क्या है, sine थीटा, तो यहां से जो हमारे पास रिजल्ट आ गया वो ये है कि sine थीटा की जो वैल्यू लाई करेगी वो हमेशा कहां से कहां तक के बीच में लाई करेगी, माइनस वन से वन के बीच में लाई करेगी, ठीक है क्या। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डिडक्शन इस डेफिनेशन से आसानी से निकल जाता है, ठीक है। सिमिलरली हम जब कॉस थीटा डिफाइन करते हैं, ठीक है, कॉस थीटा, तो कॉस थीटा हमारा हो जाता है distance of P from y axis and upon radius, ठीक है क्या। यानी यहां से कॉस थीटा हमारे पास हो गया x अपॉन are. अब आइए एक बार x के बारे में भी देखते हैं कि x की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू कहां से कहां तक लाई कर सकती है। तो देखिए x की मैक्सिमम वैल्यू यहां पे लाई करेगी जब x की value is equal to r हो जाएगी, और मिनिमम वैल्यू यहां पे लाई करेगी जब x की value is equal to minus r हो जाएगी, है ना। तो यानी x की भी वैल्यू जो लाई करेगी वो माइनस are से r के बीच में लाई करेगी। तो यहां से भी हम देखें कि x की जो वैल्यू है वो माइनस are से r के बीच में लाई करेगी, और अगर r से हमने डिवाइड कर दिया तो x अपॉन आर की जो वैल्यू होगी वो माइनस वन से वन के बीच में लाई करेगी, और x अपॉन आर हमारा कुछ नहीं बल्कि क्या है, कॉस थीटा। ठीक है, तो यानी यहाँ से ये भी क्लियर हो गया कि सिर्फ sine थीटा ही माइनस वन से वन के बीच में नहीं लाई करता है, बल्कि कॉस थीटा भी माइनस वन से वन के बीच में लाई करता है। अच्छा, यहाँ इस डेफिनेशन से एक और चीज हम बहुत आसानी से देख सकते हैं, क्या कि देखिए जब जीरो पे हम लोग ही होते हैं, ठीक है, यानी ये जब थीटा एंगल जीरो होगा तो यानी हम पॉइंट को यहाँ पे कहीं रखेंगे जब थीटा जीरो होगा तो, ठीक है, तो ये जो ओपी हमारा लाइन बनेगा ये लाइन और कुछ नहीं बल्कि ये वाला लाइन है। तो इस केस में हमारे y की वैल्यू क्या है, जीरो, और अगर y की वैल्यू जीरो है तो हमारा sine थीटा क्या हो जाएगा, जीरो। यानी थीटा की वैल्यू जब जीरो हुई, यहाँ से हमने ये भी कंक्लूजन निकाला कि when theta is equal to zero, sine theta is also equal to zero. और जब थीटा 90 डिग्री होगा, ठीक है, यानी आपका थीटा एंगल ये हो गया, तो y की वैल्यू इस केस में क्या हो जाएगी, y की वैल्यू r के बराबर हो जाएगी, यानी इस केस में sine थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। तो clearly when theta is equal to 90 degree, sine theta हमारा क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, है ना। एक और कंक्लूजन हम यहाँ से निकाल सकते हैं कि जब हम जीरो से 90 की तरफ बढ़ रहे होते हैं, यानी हम जीरो से धीरे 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 90 की तरफ बढ़ेंगे तो हमारा y क्या हो रहा होगा, इंक्रीज कर रहा होगा। Y इंक्रीज कर रहा होगा और r तो हमारा कांस्टेंट है, यानी क्लियरली क्या होगा, sine थीटा इंक्रीज कर रहा होगा। So when theta increases in zero to 90, theta increases from 0 to 90, है ना, तो इस केस में हमारा क्या होता है, sine थीटा इंक्रीजेस, क्योंकि y इंक्रीज कर रहा होगा। एंड सिमिलरली अगर कॉस थीटा की देखें बात, तो जब इधर से इधर जा रहे होंगे तो हमारा x क्या हो रहा होगा, r से छोटा हो रहा होगा, यानी उस केस में sine थीटा तो इंक्रीज कर रहा होगा लेकिन कॉस थीटा क्या हो रहा होगा, साइमल्टेनियसली डिक्रीज कर रहा होगा। तो हम यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं कि कॉस थीटा जो हो रहा होगा वो डिक्रीज कर रहा होगा। तो यानी ये सारी चीजें बहुत आसानी से इस डेफिनेशन से क्लियर हो जाती हैं। सिमिलरली अगर जीरो पे हम बात कर रहे हैं, थीटा की वैल्यू जीरो है, तो उस समय बताइए कॉस थीटा की वैल्यू क्या होगी, क्योंकि अगर पॉइंट यहाँ पे है तो x की वैल्यू इक्वल टू आर रही होगी, और जब x की वैल्यू इक्वल टू आर हो जाएगी तो हमारा x अपॉन आर जो है ठीक है, यानी कॉस थीटा की वैल्यू एक्स अपॉन आर जो है ये क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। ठीक है, तो यानी ये सारे डेफिनेशंस अगर हम, ये सारी वैल्यूज हम इस चीज से डिफाइन करने की कोशिश करें तो बहुत आसानी से डिफाइन हो जाएगा। अच्छा, एक और बात भी यहाँ पे और आसानी से डिफाइन हो जाएगी क्लियरली कि ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट है और फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारे पास x भी पॉजिटिव है और y भी पॉजिटिव है, यानी कॉस थीटा और sine थीटा दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे, क्योंकि r तो हमारा हमेशा पॉजिटिव रहेगा, r is the radius, ठीक है, वो तो हम मेजर करनी है, वो तो फिक्स डिस्टेंस है और that will be always constant. ठीक है, तो यानी यहाँ पे अगर x भी पॉजिटिव है y भी पॉजिटिव है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारे सारे Trigonometric Ratios पॉजिटिव हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि sine थीटा भी पॉजिटिव हो गया, कॉस थीटा भी पॉजिटिव हो गया, और हम जानते हैं कि tan थीटा जो होता है वो और कुछ नहीं sine theta upon cos theta होता है। ठीक है, तो सारे के सारे पॉजिटिव हो गए। अच्छा, सेकेंड क्वाड्रेंट में जब आए तो देखो सेकेंड क्वाड्रेंट में y कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होता है लेकिन x कोऑर्डिनेट नेगेटिव हो जाता है। तो y कोऑर्डिनेट पॉजिटिव यानी sine थीटा पॉजिटिव रहा लेकिन cos थीटा नेगेटिव हो जाएगा। तो अगर sine थीटा पॉजिटिव है और cos थीटा नेगेटिव है तो tan थीटा भी नेगेटिव हो जाएगा। ठीक है क्या? सिमिलरली थर्ड क्वाड्रेंट की बात करें तो x भी नेगेटिव y भी नेगेटिव, यानी sine भी नेगेटिव cos भी नेगेटिव, लेकिन दोनों का अगर रेशियो लेंगे sine theta upon cos theta तो tan थीटा हमारा पॉजिटिव हो जाएगा। ठीक है, और फोर्थ क्वाड्रेंट की बात करें तो x पॉजिटिव और y नेगेटिव होता है, तो x पॉजिटिव रहा यानी आपका cos थीटा पॉजिटिव रहेगा और y नेगेटिव यानी sin थीटा नेगेटिव हो जाएगा। अब इनको, इन दोनों का रेशियो भी निकालेंगे तो भी क्या होगा, नेगेटिव। यानी यहां से जो कंक्लूजन हमने निकाला वो कंक्लूजन ये निकाला कि अगर हमारे पास क्वाड्रेंट्स डिसाइड करें, first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant, तो उसमें हम ना Trigonometric Ratios का साइन डिसाइड कर सकते हैं। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारे पास ऑल पॉजिटिव होते हैं, सारे के सारे पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि sine theta cos theta positive, उसके करस्पॉन्डिंग tan पॉजिटिव, इसके रेसिप्रोकल्स लोगे तो आपको कॉसेक, सेक और कॉट मिल जाएगा, वो सारे भी पॉजिटिव रहेंगे। ठीक है, सेकेंड क्वाड्रेंट में हमारे पास sine एंड कॉसेक पॉजिटिव होता है, sine एंड कॉसेक पॉजिटिव। ठीक है, थर्ड क्वाड्रेंट में हमारे पास tan एंड कॉट पॉजिटिव होता है। ठीक है, और फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारे पास कॉस एंड सेक पॉजिटिव होता है। ठीक है, बाकी सारे नेगेटिव हो जाते हैं। तो ये इस वाले डेफिनेशन से समझना बहुत आसान हो गया हमारे लिए, है ना। तो चलिए अब आगे बात करते हैं। ठीक है, अब बात करेंगे हम लोग कि देखिए अभी तक हमने क्लास टेंथ तक जो भी पढ़ा है वो ये पढ़ा है कि 30 डिग्री की value sine 30 degree, sine 60 degree, sine 90 degree, इन सब की वैल्यू क्या होती है। यानी जो भी एंगल्स की वैल्यूज हमने पढ़ी हैं, उनके करस्पॉन्डिंग Trigonometric Ratios की वैल्यूज पढ़ी हैं, वो सिर्फ और सिर्फ हमने 0 से 90 के एंगल्स की वैल्यू पढ़ी है। लेकिन अगर 90 से बड़ा होता है तो फिर हम वैल्यूज कैसे निकालते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं Trigonometric Ratios of allied angle. ठीक है, तो हम बात करेंगे अभी Trigonometric Ratios of allied angle कैसे निकालते हैं। तो ये बात बहुत आसानी से समझिए। जो चीजें आपको ध्यान में रखनी है, देखो एक तो तरीका है कि मैं वो सारे लिख के आपको बता दूं और फिर बोलूं कि याद कर लो, लेकिन उसका कोई बेनिफिट होगा नहीं क्योंकि आप भूल जाओगे। तो हमें तरीका समझना चाहिए कि बिना याद किए हुए ये चीजें हमें कैसे, आ, कभी इसमें मिस्टेक ना हो। ठीक है, तो उसके लिए जो चीजें आपको ध्यान में रखनी है वो ये याद ध्यान में रखनी है कि भाई हर क्वाड्रेंट में Trigonometric Ratios का हमारा साइन कैसा होगा। अगर ये आपको ध्यान में रहता है तो आप आसानी से सारे क्वेश्चन कर लीजिएगा। ठीक है, अब दूसरी बात आपको क्या ध्यान में रखनी है, दूसरी बात यह, ये ध्यान में रखनी है कि जब भी odd multiple of pi by two plus minus theta होता है, ठीक है, तो हमारा साइन कॉस करस्पॉन्डिंगली चेंज होता है। क्यों होता है उसका एक सिंपल सा एग्जाम्पल मैं करके बताता हूं। जैसे मान लीजिए हमें sine ऑफ 90 माइनस थीटा निकालना है, ठीक है, ये वैल्यू कितनी होगी, तो इसको ना मैं अपने राइट एंगल ट्रायंगल वाले मेथड से ही बताता हूं। जैसे मान लीजिए ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, ये हमारा अगर थीटा हुआ तो बताइए बच्चों ये एंगल कितना होगा, ये हमारे पास 90 माइनस थीटा हो जाएगा। ठीक है, अगर ये P है और ये B है और ये H है तो हमारे पास sine थीटा यहां से तो क्या हो गया, P अपॉन H, और कॉस थीटा कितना हो जाएगा, B अपॉन H, है ना। अब अगर 90 माइनस थीटा के बारे में बात करें, इस एंगल के बारे में बात करें, तो इस एंगल का अगर हम साइन निकालेंगे, सॉरी इसको हम लोग छोटा कर लेते हैं, ठीक है, इस एंगल का अगर हम, अ, निकालते हैं साइन, तो इसके करस्पॉन्डिंग सामने वाला साइड क्या है, बी, तो यानी sine ऑफ 90 माइनस थीटा जो हो जाएगा बी अपॉन एच हो जाएगा। ठीक है, तो कितना होगा, sine ऑफ 90 minus theta is equal to B upon H. और देखो बच्चों b अपॉन एच कितना था, कॉस थीटा के बराबर था। Similarly cos of 90 minus theta अगर हम निकालें तो ये p अपॉन एच होगा, और p अपॉन एच हमारे पास किसकी वैल्यू थी, sine थीटा की वैल्यू थी। ठीक है, तो जब भी 90 माइनस थीटा की बात आती है तो sine किस में कन्वर्ट हो जाता है, कॉस में, और कॉस किसमें कन्वर्ट हो जाता है, sine में। सिमिलरली टैन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कॉट में, कॉट किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, टैन में। ठीक है, क्या ये बात ध्यान में रहेगी? ओके, तो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं कि एक टेबल बनाते हैं, ठीक है, और उस टेबल को पहले लिखने के बाद फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि वो टेबल की जो वैल्यूज आई वो कैसे आई और फिर उसको याद कैसे रखना है हमें। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए मैं टेबल बनाना शुरू करता हूँ। ठीक है, जैसे यहाँ पे हमारे पास sine है, कॉसेक है, कॉस है, सेक है, टैन है और कॉट है। ठीक है, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि एंगल किस फॉर्म में है। तो अगर आपके पास एंगल फोर के प्लस वन, ठीक है, pi by two minus theta के फॉर्म में हुआ, या फिर फोर के plus one pi by two plus theta के फॉर्म में हुआ, या फिर फोर के minus one pi by two plus theta के फॉर्म में हुआ, या फिर फोर के minus one pi by two minus theta के फॉर्म में हुआ। ठीक है, तो उसके करस्पॉन्डिंग वैल्यू क्या होगी। अब सब इससे, इसको जानने से पहले तो पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि ये हमने फोर के प्लस वन और फोर के minus one pi by two लिखा है, ये एग्जैक्टली क्या रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए ये हमने क्वाड्रेंट अपना बनाया, ठीक है, first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant, कुछ इस तरीके से बनाया। ठीक है, तो आप देखो ये जो लाइन है, ये जो लाइन, ठीक है, ये रिप्रेजेंट करता है आपका फोर के प्लस वन पाई बाई टू को। कैसे? तो देखिए के यहाँ पे क्या है, के यहाँ पे इंटीजर है कुछ भी। तो अगर किसी भी इंटीजर की बात करते हो, जैसे k is equal to zero ले लो, तो ये वैल्यू पाई बाई टू आएगी। पाई बाई टू किस लाइन पे लाई करेगा, इसी लाइन पे। अगर k is equal to one लोगे तो five pi by two, five pi by two कहने का मतलब ये देखिए one pi by two, two pi by two, three pi by two, four pi by two, five pi by two, फिर से आप यहीं पे आ गए।
तो यानी जब भी आपके पास four k plus one pi by two का फॉर्म रहेगा वो इस वाले लाइन को रिप्रेजेंट करेगा, और four k minus one pi by two जो होगा वो इस वाले लाइन को रिप्रेजेंट करेगा, four k minus one pi by two वो इस वाले लाइन को रिप्रेजेंट करेगा। कैसे? K is equal to one डाल के देखिए, k is equal to one डालिएगा तो आपका थ्री पाई बाई टू आएगा। तो देखिए one pi by two, two pi by two, three pi by two, ठीक है। फिर k is equal to two डालिएगा आपके पास तो ये बन जाएगा सेवन पाई बाई टू। तो देखिए one pi by two, two pi by two, three pi by two, four pi by two, five pi by two, six pi by two and seven pi by two. तो जब भी आप four k minus one pi by two के फॉर्म में लिखेगा वो इस वाले लाइन को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब आपको ये टेबल भरने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक बात याद रखनी है कि जब भी odd multiple of pi by two plus theta या फिर odd multiple of pi by two minus theta होता है तो sine कॉस में चेंज होता है, कॉस sine में, कॉसेक सेक में, टैन कॉट में और कॉट टैन में, ठीक है। तो ये करस्पॉन्डिंग चेंज होता है। अब इसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है sine का, ठीक है, कि sine हम पॉजिटिव लें कि नेगेटिव लें, और sine इस बात पे डिपेंड करेगा कि जो एंगल की बात हो रही है वो किस क्वाड्रेंट में है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहां पे ये जो एंगल की बात कर रहे हैं हम four pi by two, four k plus one pi by two minus theta, तो अगर four k plus one pi by two की बात कर रहे हैं यानी इस लाइन पे है और उससे हम थीटा माइनस करेंगे तो हम किस क्वाड्रेंट में हैं, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। यानी ये वाला जो एंगल है ये किस क्वाड्रेंट का है, फर्स्ट क्वाड्रेंट का। Similarly four k plus one pi by two plus theta करोगे तो ये आप सेकेंड क्वाड्रेंट में चले गए। अब four k minus one pi by two plus theta यानी आप इस लाइन पे थे और इसमें आप थीटा ऐड कर रहे हो तो ये कौन सा क्वाड्रेंट हो गया, fourth quadrant. So this one is a fourth quadrant और बचा ये तो ये हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में हो जाएगा। अब देखिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो सारे ही पॉजिटिव होते हैं, यानी जो हमारा आंसर यहां पे आएगा वो सबका सब पॉजिटिव होगा चेंज होके, यानी sine कॉस में चेंज हो जाएगा लेकिन sine पॉजिटिव रहेगा। कॉसेक सेक में चेंज हो जाएगा यानी ये सेक थीटा बन जाएगा लेकिन sine हमारा पॉजिटिव रहेगा। कॉस sine में चेंज हो जाएगा लेकिन यहां जो अल्जेब्रिक sine है वो पॉजिटिव रहेगा। Similarly sec will be cosec theta, tan will be cot theta and cot will be tan theta, ठीक है। तो ये इस तरीके से वैल्यू हो जाएंगी। अब बात आती है सेकेंड क्वाड्रेंट की। तो बच्चों सेकेंड क्वाड्रेंट में कौन कौन से पॉजिटिव होते हैं, सिर्फ sine और कॉसेक पॉजिटिव होता है, ठीक है। बाकी सारे क्या हो जाएंगे, नेगेटिव। यानी sine के करस्पॉन्डिंग वाला जो रिजल्ट आएगा वो पॉजिटिव sine के साथ आएगा और कॉसेक के करस्पॉन्डिंग वाला जो रिजल्ट आएगा वो पॉजिटिव sine के साथ आएगा। यानी यहां पे वैल्यू हो जाएगी, वो वैल्यू होगी कॉस थीटा और सेक थीटा, बाकी सारे नेगेटिव sine के साथ आएंगे। तो ये बन जाएगा minus sine theta minus cosec theta minus cot theta और माइनस टैन थीटा। अब देखो यहाँ पे एक कंफ्यूजन हो सकता है। क्या कंफ्यूजन होगा कि आप बोलोगे कि सर sine पॉजिटिव होता है, ठीक है, तो यहाँ पे हमने जब बोला कि कॉस ऑफ दिस एंगल, तो ये तो रिजल्ट sine में आ रहा है, तो इसको पॉजिटिव होना चाहिए। नहीं बच्चों, ये sine पॉजिटिव होता है सेकेंड क्वाड्रेंट में, लेकिन आप बात समझो कि ये जो ओवरऑल एंगल है, ठीक है, ये किस क्वाड्रेंट में चला जाएगा, सेकेंड क्वाड्रेंट में। तो cos of this angle value क्या होना चाहिए हमारा, नेगेटिव होना चाहिए। थीटा हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट का एंगल है, थीटा। अच्छा यहाँ पे एक और कंफ्यूजन होता है कि ये थीटा की वैल्यू हम क्या रखें, तो थीटा चाहे कुछ भी हो, for the sake of formula हम लोग हमेशा थीटा को क्या मानेंगे, एक फर्स्ट क्वाड्रेंट का एंगल मानेंगे, चाहे भले ही उसकी एंगल, एंगल की वैल्यू 1000 डिग्री हो, लेकिन for the sake of formula हम थीटा को क्या रखेंगे, हमेशा क्या समझेंगे, फर्स्ट क्वाड्रेंट का एंगल, ठीक है। तो यानी यहाँ से अगर थीटा फर्स्ट क्वाड्रेंट का एंगल है तो sine थीटा तो पॉजिटिव होगा और cos of this angle was negative, तो अगर sine के सामने हमने माइनस साइन नहीं डाला तो ये तो गड़बड़ हो जाएगा ना फॉर्मूला, समझे। Similarly sec of this angle is negative, लेकिन थीटा सिंस फर्स्ट क्वाड्रेंट का एंगल है तो कॉसेक थीटा तो पॉजिटिव हुआ, तो बैलेंस आउट करने के लिए हमें क्या रखना पड़ेगा यहाँ पे, एक नेगेटिव साइन। अब समझ में आई बात, ठीक है। तो आइए आगे हम फोर्थ क्वाड्रेंट की बात करते हैं। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में सिर्फ कॉस और सेक पॉजिटिव रहने वाले हैं, बाकी सब क्या हो जाएंगे, नेगेटिव, ठीक है। तो हम फॉर्मूला लिखेंगे तो ये sine of this angle will be minus cos theta, cosec आपका माइनस सेक थीटा हो जाएगा। कॉस सिंस पॉजिटिव होता है तो ये वैल्यू आपकी sine थीटा ही रहेगी, ये वैल्यू आपकी कॉसेक थीटा रहेगी, बाकी माइनस कॉट थीटा और माइनस टैन थीटा हो जाएगा, ठीक है। और थर्ड क्वाड्रेंट में हमारे पास टैन और कॉट ही पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। तो यानी ये हमारा minus cos theta minus sec theta minus sine theta minus cosec theta, और ये दोनों पॉजिटिव रहेंगे cot theta and tan theta. अब बात समझ में आई? तो यहाँ पे ध्यान क्या रखना है, ध्यान ये रखना है कि जब भी odd multiple of pi by two plus theta या माइनस थीटा होता है तो sine कॉस में, कॉस sine में इस तरीके से इंटरचेंज होता है, और इसके सामने प्लस साइन लगेगा या माइनस साइन लगेगा ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि जो allied एंगल है वो किस क्वाड्रेंट में लाई करता है। बात समझ में आई? तो ये तो हो गया odd multiple of pi by two plus minus theta के फॉर्म में। इसके साथ ही हमारे पास क्या होता है कि multiple of pi by two plus minus theta, ठीक है, तो उसके लिए भी सबसे पहले मैं टेबल बनाता हूं, ठीक है, और उसके बाद फिर हम लोग याद, याद करने का तरीका समझेंगे। तो सपोज ये हमारे पास टेबल वापस से बन गया, sine Cosec, cos, sec, tan and cot. Angle है हमारे पास two k pi minus theta, two k plus one pi minus theta and two k plus one pi plus theta. अब सबसे पहले तो यहां पे भी k हमारा क्या है, इंटीजर है। तो सबसे तो पहले जैसे हमने पिछले वाले में भी देखा था कि हम सबसे पहले पोजीशन आइडेंटिफाई करते हैं, तो हम ये आइडेंटिफाई करेंगे कि ये भाई टू के प्लस वन और टू के पाई ये किन लाइंस को रिप्रेजेंट करते हैं। तो जैसे वापस से हमने यहाँ पे अगर अपना लाइन ड्रॉ कर दिया, ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये वाला जो पार्ट रहेगा, ये वाला जो लाइन रहेगा, ये टू के पाई से रिप्रेजेंटेड होता है, और ये वाला जो लाइन होता है ये हो जाता है हमारा two k plus one pi. Verify भी कर सकते हैं, k is equal to zero, k is equal to one, k is equal to two डाल के आप देखोगे तो वेरीफाई हो जाएगा कि इस लाइन को हम लोग टू के, टू के पाई से रिप्रेजेंट करते हैं जहां के इज एनी इंटीजर, और इस लाइन को हम लोग किससे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इस लाइन को टू के प्लस वन पाई से रिप्रेजेंट कर सकते हैं where k is again any integer. ठीक है, अब यहां पे एक बात ध्यान ये रखनी है कि जब multiple of pi plus theta या multiple of pi minus theta के फॉर्म में होता है तो sine अपना sine में ही रहता है, कॉस अपना कॉस में ही रहता है, यानी यहां पे इंटरचेंज नहीं होता है। अब प्लस साइन यूज होगा कि माइनस साइन यूज होगा, ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि एंगल हमारा किस क्वाड्रेंट में है। ठीक है, वापस से वही याद ध्यान में रखेंगे कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में हुआ तो सारे पॉजिटिव, सेकेंड क्वाड्रेंट में हुआ तो सिर्फ sine और कॉसेक पॉजिटिव, थर्ड में टैन और कॉट, और फोर्थ में कॉस और सेक, यही पॉजिटिव होंगे, बाकी सब नेगेटिव होंगे। ठीक है क्या, तो आइए देखते हैं। अब बात करते हैं हम लोग टू के पाई माइनस थीटा। तो टू के पाई माइनस थीटा किस क्वाड्रेंट में हो गया, इस फोर्थ क्वाड्रेंट में। So this is fourth quadrant. Two k plus one pi, यानी यहां से आप थीटा माइनस कर रहे हो तो किस क्वाड्रेंट में आया, सेकेंड क्वाड्रेंट में, और ये किस क्वाड्रेंट में चला जाएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में। ठीक है क्या, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में कौन कौन से पॉजिटिव होते हैं, कॉस और सेक, बाकी सारे क्या हो जाएंगे, नेगेटिव। यानी ये आपका माइनस साइन थीटा, यहां देखो इंटरचेंज नहीं हुआ, यहां पे आ गया माइनस कॉसेक थीटा, ये हो जाएगा कॉस थीटा, ये हो जाएगा सेक थीटा, ये हो जाएगा टैन थीटा, और ये हो जाएगा कॉट थीटा। ठीक है, सिमिलरली ये सेकेंड क्वाड्रेंट का है तो सिर्फ sine और कॉसेक पॉजिटिव, तो यानी ये वैल्यू होगी sine theta cosec theta. ठीक है, अब बाकी सारे नेगेटिव हो जाएंगे, cos theta minus sec theta, अच्छा यहाँ पे ये दोनों भी नेगेटिव थे, minus tan theta और माइनस कॉट थीटा, ठीक है क्या। और ये आया हमारा थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट में टैन और कॉट पॉजिटिव, बाकी सारे नेगेटिव, तो ये हो जाएगा minus sine theta minus cosec theta minus cos theta minus sec theta tan theta and cot theta, ठीक है। बात समझ में आई, याद रहेगा, ठीक है। आप एक क्वेश्चन कर सकते हो कि यहां पे इंटरचेंज क्यों नहीं हुआ, ठीक है। तो आइए कोशिश करता हूं मैं आपको समझाने की, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए ये हमारा एक्सिस हो गया, ठीक है। अब यहां से हमने ये एक एंगल लिया थीटा, ठीक है, और ये पॉइंट है, इसका कोऑर्डिनेट हम एक्स कॉमा वाई और ये डिस्टेंस आर रखते हैं, ठीक है। अब माइनस थीटा अगर हम एंगल बनाते हैं तो हम क्या करेंगे, इसी का हम रिफ्लेक्शन ले लेंगे फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो ये एंटी ये क्लॉकवाइज मेजर किया तो ये माइनस थीटा हो जाएगा। तो ये जो पॉइंट पी डैश होगा, सिंस ये रिफ्लेक्शन है इस पॉइंट एक्स कॉमा वाई का एक्स एक्सिस में, ठीक है, तो एक्स कोऑर्डिनेट तो हमारा सेम ही रहेगा, वाई कोऑर्डिनेट माइनस वाई हो गया, ठीक है। अब यहां से अगर हम sine थीटा और sine ऑफ माइनस थीटा निकालते हैं तो देखिए ध्यान से क्या हुआ। sine थीटा हमने निकाला जब, तो sine थीटा तो हमारा वाई अपॉन आर था, और sine ऑफ माइनस थीटा अगर हम निकालेंगे, ठीक है, sine ऑफ माइनस थीटा, तो देखिए ध्यान से क्या आएगा, sine ऑफ माइनस थीटा हमारा हो जाएगा minus y upon r, minus y upon r, यानी ये क्या हो जाएगा हमारा माइनस sine थीटा। तो समझ में आया क्या, यानी यहाँ इंटरचेंज नहीं हो रहा है। सिमिलरली यहाँ से कॉस थीटा अगर हम निकालें तो देखो क्या कॉस थीटा क्या आएगा, एक्स अपॉन आर, है ना, एक्स अपॉन आर आया। लेकिन यहाँ से अगर हम कॉस ऑफ माइनस थीटा निकालें तो देखिए ध्यान से, कॉस ऑफ माइनस थीटा यहाँ भी एक्स अपॉन आर आया, यानी यहाँ से ये cos theta cos theta cos of minus theta cos theta ही रह गया। तो यहाँ भी आपका sine कॉस कॉस sine ये आपस में इंटरचेंज नहीं हुआ। ज्यादा से ज्यादा जो डिफरेंस आया वो क्या आया, सिर्फ प्लस साइन और माइनस साइन का। और ये किस बात पे डिपेंड करता है कि एंगल हमारा किस क्वाड्रेंट में लाई करता है, ठीक है क्या। तो अगर ये टेबल जो हमने बनाया है इसको आप अगर ध्यान से रखते हो तो अलाइड एंगल में आपको कोई परेशानी नहीं रहेगी। इनफैक्ट ये टेबल भी याद करने की बात नहीं है, आपको मैंने तरीका बता दिया कि आपको किस तरीके से इसको यूज करना है। आपको सबसे पहले आइडेंटिफाई करना है कि किस क्वाड्रेंट में है, एंड then उसके करस्पॉन्डिंग आप प्लस साइन या माइनस साइन या फिर इंटरचेंज होगा कि नहीं होगा, ये इस बात पे आप आसानी से डिफाइन कर सकते हो। तो आइए इस पे कुछ हम एग्जाम्पल्स लेते हैं, ठीक है, क्वेश्चंस के थ्रू समझते हैं कि क्वेश्चन में हम किस तरीके से अप्लाई करेंगे। इनफैक्ट इन फॉर्मूले से अब हमारा होराइजन बहुत बड़ा हो जाता है। पहले सिर्फ हमें क्या पता था, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री और 0 डिग्री, इन्हीं के वैल्यूज के बारे में पता था। अब हम इसको बहुत ज्यादा एक्सपैंड कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ भाई tan of three pi by four की वैल्यू कितनी होगी, ठीक है, तो ये आप कैसे बताइएगा, क्योंकि हमें तो पाई बाई टू के बियॉन्ड अभी तक याद नहीं था, अभी तक पता नहीं था, लेकिन अब हम बहुत आसानी से बता सकते हैं। कैसे? तो क्या हम थ्री पाई बाई फोर को, ठीक है, क्या हम थ्री पाई बाई फोर को pi minus pi by four लिख सकते हैं? तो ये क्या हो गया, pi minus pi by four. Pi कौन सा लाइन होता है भाई? पाई ये वाला लाइन होता है, माइनस पाई बाई फोर आपने किया तो ये किस क्वाड्रेंट में आ गया, सेकंड क्वाड्रेंट में। तो आंसर हमारा क्या हो जाना चाहिए था, minus tan pi by four. और टेन पाई बाई फोर की तो वैल्यू वन होती है, तो यानी यहां से क्लियरली हमारा आंसर कितना हो गया, माइनस वन। ठीक है क्या? सिमिलरली अगर मैं आपसे पूछूं कि आप बताओ मुझे cos of 11 pi by six की वैल्यू कितनी होगी, ठीक है, 11 पाई बाई सिक्स, तो क्या आपको ये बात ध्यान से समझ में आ रही है कि this is nothing but cos of two pi minus pi by six, ठीक है क्या? ये कितना हो जाएगा, two pi minus pi by six. और अगर two pi minus pi by six लिखते हो तो टू पाई कौन सा लाइन है, ये वाला लाइन, और माइनस पाई बाई सिक्स किस क्वाड्रेंट में हो गया, फोर्थ क्वाड्रेंट में। फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस होता है पॉजिटिव, तो ये वैल्यू हो जाएगी cos of pi by six. और cos of pi by six की तो वैल्यू हमें पता होती है, क्या होती है ये, रूट थ्री बाई टू, यानी थर्टी डिग्री हो गया ना, तो ये कितना हो जाएगा, root three by two. Clear है क्या? इस तरीके से हम किसी भी बड़े-बड़े एंगल्स की वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो आइए एक और अच्छा एग्जाम्पल करते हैं। क्वेश्चन है अभी इस बार आपके पास कि if A is equal to sine theta plus sine of pi by two plus theta and B is equal to cos theta plus cos of pi by two plus theta, ठीक है, तो then A square plus B square की वैल्यू कितनी होगी, ठीक है, आपको ये निकालना है। समझ में आया? तो चलिए सॉल्व करते हैं।
अब देखिए यहां से क्या है, ये है sine theta plus sine of pi by two plus theta, है ना। तो ए की वैल्यू सबसे पहले देखते हैं, तो ये sine थीटा को तो ऐसे रहने ही देते हैं, ठीक है, plus sine of pi by two plus theta. बच्चों क्या होगा sine of pi by two plus theta, odd multiple of pi by two है और उसमें हम ऐड कर रहे हैं, तो क्लियरली sine cos में जाने वाला है। और पाई बाई टू हमारे पास कौन सा लाइन है, ये वाला लाइन है, प्लस थीटा आप कर रहे हो तो सेकेंड क्वाड्रेंट, यानी ये सेकेंड क्वाड्रेंट का है, तो sine of pi by two plus theta कितना हो जाएगा, sine पॉजिटिव होता है तो ये कॉस थीटा हो गया। सिमिलरली बी अगर आप लिखते हो तो ये है कॉस थीटा और cos of pi by two plus theta, cos second quadrant में क्या होता है नेगेटिव, तो ये कितना हो जाएगा माइनस sine theta, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इनको स्क्वायर करके ऐड कर देना है, तो आप A square plus B square निकालोगे तो ये हो जाएगा आपके पास sine theta plus cos theta whole square and plus cos theta minus sine theta whole square. तो बच्चों आपने ये बात पहले भी पढ़ी ही होगी कि a plus b whole square plus a minus b whole square is nothing but twice of a square plus b square, तो twice of sine square theta plus cos square theta. और ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी में हमने ये बात पढ़ी थी कि sine square theta plus cos square theta कितना हो जाता है वन, तो आंसर हमारा कितना हो गया टू। तो आइए कुछ एग्जाम्पल्स और भी करते हैं। फाइंड वैल्यूज ऑफ, पहला सवाल है इसमें tan of 90 degree minus theta, sec of 180 degree minus theta into sine of minus theta upon sine of 180 degree plus theta plus cot of, into cot of 360 degree plus theta into cosec of 90 minus theta. ठीक है, अब देखिए सॉल्व करने के लिए बड़े आसानी से हम लोग क्या करेंगे, ये जो allied angles हैं इसको हम चेंज करके सिर्फ थीटा के फॉर्म में लाने की कोशिश करेंगे। तो देखो tan of 90 minus theta, 90 minus theta first quadrant का एंगल है, तो tan convert हो जाएगा कॉट में और sine हमारा पॉजिटिव रहेगा, तो यानी न्यूमरेटर में ये हमारे पास बन गया cot theta. Sec of 180 degree minus theta, 180 degree आपका कौन सा लाइन है, पहले हम लाइन ड्रॉ कर देते हैं, तो 180 डिग्री ये वाला लाइन है, इसमें आप माइनस कर रहे हो तो यानी सेकेंड क्वाड्रेंट हो गया। सेकेंड क्वाड्रेंट में सेक क्या होता है नेगेटिव, तो ये क्या हो जाएगा, और सिंस 180 के साथ है तो हमारे पास यहाँ पे इंटर कन्वर्शन नहीं होगा सेक का कॉसेक में, ठीक है, तो ये बन जाएगा माइनस सेक थीटा, ठीक है। Sine of minus theta, sine of minus theta, तो आप जीरो यहां पे हो, माइनस थीटा फोर्थ क्वाड्रेंट में चला गया, तो ये बन गया आपका माइनस sine theta, है क्या, डिवाइडेड बाई आपके पास sine of 180 plus theta, 180 आप यहां पे हो, है ना, प्लस थीटा कर रहे हो, थर्ड क्वाड्रेंट में आ गए, तो ये बन गया माइनस sine theta.
360 प्लस थीटा, 360 अगेन आप यहाँ पे हो, इसमें प्लस थीटा कर रहे हो फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो ये क्या हो जाएगा, कॉट ऑफ थीटा। और cosec of 90 minus theta, तो 90 माइनस थीटा फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो ये क्या बन जाएगा, सेक थीटा। अब यहाँ से देखो आपके पास ये कॉट तो इससे कैंसिल हो गया, ये माइनस साइन माइनस साइन से कैंसिल हो गया, और minus sec theta upon sec theta value कितनी हो जाएगी, माइनस वन। तो ये आपका सिंपल आंसर हो गया इसका। ठीक है, यहाँ पे पूरी तरीके से इसी बात का एप्लीकेशन है कि आपको allied angles का कन्वर्शन प्रॉपरली पता है या नहीं है। ठीक है, सेकेंड पार्ट का सवाल सोल्यूशन देखते हैं। सेकेंड पार्ट में आपके पास कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है। इंफॉर्मेशन क्या दिया हुआ है कि भाई आपका सेक थीटा जो है, ठीक है, सेक थीटा जो है वो रूट टू के बराबर है। ठीक है, और एंगल जो है वो किस क्वाड्रेंट में लाई करता है, किस क्वाड्रेंट में लाई करता है, pi by three pi by two से टू पाई के बीच में, यानी थ्री पाई बाई टू से टू पाई के बीच में, यानी फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करता है। ये बात समझ में आई क्या? तो पहले हम सेक थीटा के बारे में बात करते हैं कि भाई सेक थीटा जो है वो रूट टू है, और ये जो एंगल है थीटा ये किस क्वाड्रेंट में लाई करता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करता है। ये बात हम ध्यान में रखेंगे। ठीक है, अच्छा सेक थीटा होता क्या है अगर हम ट्रायंगल के बारे में बात करें तो, ठीक है, अगर हम राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में बात करें, ये थीटा है और ये P, ये B और ये H है, तो हमें पता है कि सेक थीटा जो होता है वो क्या हो जाता है, h अपॉन बी, और ये वैल्यू आपकी रूट टू दी हुई है, ध्यान में रखेंगे इस बात को। ठीक है, सेक थीटा की वैल्यू h बाई बी होती है और ये वैल्यू कितनी दी हुई है, रूट टू। ठीक है, अब आपको जो वैल्यू निकालनी है वो किसकी वैल्यू निकालनी है, one plus tan theta plus cosec theta upon one plus cot theta and minus cosec theta. ठीक है क्या? ऑलराइट, अब यहाँ ध्यान से देखिए, अगर sec theta h by b is equal to root two है तो सबसे पहले यहाँ से ये बताइए कि tan थीटा की वैल्यू कितनी होगी। साइन अभी भूल जाइए कि प्लस होगी कि माइनस होगी, वो बाद में देखेंगे। पहले तो यहाँ से ये बताइए कि सेक थीटा क्या होगा, tan थीटा क्या होगा। tan थीटा क्या हो जाता है बच्चों, p अपॉन एच। अगर h upon b root two दिया हुआ है, ठीक है, h upon b root two दिया हुआ है, तो p अपॉन एच कितना होगा? तो क्लियरली यहाँ से हमें पता है कि p square plus b square is equal to h square होता है, और यहाँ से h is equal to root two b दिया हुआ है, तो ये यहाँ से पुट कर देंगे तो यानी यहाँ से p is equal to b आ जाएगा। ठीक है, p is equal to b आ जाएगा, और tan थीटा हमारा कितना होता है, p बाई एच नहीं बल्कि p बाई बी होता है, यानी यहाँ से ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन। अभी साइन भूल जाते हैं जैसा कि मैंने बताया था आपको। ठीक है, और कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा कितना होता है? कॉसेक थीटा आपका हो जाएगा एच अपॉन पी, ठीक है क्या, एच अपॉन पी। अच्छा, h is equal to B है, ठीक है, h is equal to B, sorry p is equal to B है, तो यहाँ से ये भी वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, रूट टू। जैसा कि मैं बोल रहा हूं कि अभी साइन भूल जाइए। अब ये सारी वैल्यू जब हमने निकाली, अब let, let us say bring the signs, अब हम पॉजिटिव और नेगेटिव साइन को वापस से लेके आते हैं, ठीक है। अब थीटा किस क्वाड्रेंट में है? फोर्थ क्वाड्रेंट में। फोर्थ क्वाड्रेंट में टैन क्या होता है? नेगेटिव, कॉसेक क्या होता है? नेगेटिव, ठीक है। तो अब यहाँ जो वैल्यूज हम लिखेंगे अब साइन के साथ लिखेंगे, तो ये क्या हो जाएगा वन, टैन थीटा होता है नेगेटिव तो ये हो गया माइनस वन, कॉसेक थीटा भी होता है नेगेटिव तो ये माइनस रूट टू, ठीक है क्या। अब यहाँ से अगर हम देखें तो ये वन, कॉट थीटा क्या होता है नेगेटिव तो माइनस वन, कॉसेक थीटा क्या होता है नेगेटिव तो प्लस रूट टू। तो देखो बच्चों ये वन और माइनस वन तो कैंसिल आउट हो गया और ये सीधे सीधे minus root two upon plus root two, answer हमारे पास कितना आ जाएगा minus one. Very simple, clear, ठीक है। अब बात आती है तीसरे वाले सवाल की। अब देखिए sine square pi by eighteen है, ठीक है, sine square pi by eighteen है और आपके पास sine square pi by nine, sine square seven pi by eighteen और sine square four pi by nine दिया हुआ है, ठीक है। और इसकी सिंस वैल्यू निकालनी है तो देखो पाई बाई एटीन की वैल्यू तो हम नहीं जानते हैं क्योंकि पाई होता है 180 डिग्री बाई 18 कर दीजिएगा तो 10 डिग्री, ठीक है। अगर हम डिग्रीज में इसको कन्वर्ट करना चाहें तो शायद यहाँ पे कुछ ज़्यादा क्लैरिटी हमें आएगी, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है sine square, for the timing मैं डिग्रीज में कन्वर्ट कर देता हूं, देखता हूं डिग्रीज में कन्वर्ट करके हमें ज़्यादा अच्छी तरीके से चीज़ें समझ में आती हैं कि नहीं, ठीक है। साइन स्क्वायर, अ, टेन डिग्री हो गया, फिर ये हो जाएगा sine square pi 180 degree होता है डिवाइडेड बाय नाइन, तो ये साइन स्क्वायर 20 डिग्री हो गया। फिर यहां से हो गया साइन स्क्वायर 70 डिग्री और ये हो जाएगा आपके पास साइन स्क्वायर 80 डिग्री, ठीक है क्या। अच्छा, अब यहां पे बहुत अच्छी से चीजें हमें समझ में आ रही हैं क्योंकि हमें एक बात पता है कि sine, uh, eight ninety minus theta is equal to cos theta होता है। तो यानी हम साइन 80 डिग्री को क्या हम कॉस 10 डिग्री लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। और सिमिलरली साइन 70 डिग्री को कॉस 20 डिग्री लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यहां से बस इनको सब्सटीट्यूट कर दीजिए, तो ये हो गया साइन स्क्वायर 10 डिग्री, ठीक है। ये आपका साइन स्क्वायर 80 डिग्री के बदले में मैं कॉस स्क्वायर 10 डिग्री लिख लेता हूं, इनको साथ में कर लिया, प्लस आपके पास था sine square 20 डिग्री, और ये sine square 70 डिग्री को मैं कॉस स्क्वायर 20 डिग्री लिख लेता हूँ। तो यहाँ पे क्लियरली ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी बन गई, sine square theta plus cos square theta, ये वैल्यू हो जाएगी 1, ये वैल्यू हो जाएगी 1, आंसर हमारा हो गया 2। ठीक है बच्चों, तो इस लेक्चर में बच्चों हमने देखा कि allied angles का यूज हम किस तरीके से करते हैं ट्रिग्नोमेट्री में। ठीक है, यूजिंग द allied angles हमें बहुत सारे ऐसे, आ, एंगल्स की वैल्यू पता चल जाती है जो इससे पहले हमें नहीं पता थी। ठीक है, तो I hope इस लेक्चर से काफी सारी चीजें और काफी सारी क्लैरिटी आपको मिली होगी। बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक मतलब रेशियोज को एज अ Function हम कैसे देखते हैं। तो सबसे पहले तो थोड़ा बेसिक हम लोग Function के बारे में बात करेंगे और फिर हम लोग देखना शुरू करेंगे कि Trigonometric Ratios को Function की तरह ट्रीट करते हैं तो हम उसका ग्राफ कैसे बनाएंगे और ग्राफ बना के हम सॉल्यूशंस किस तरीके से करते हैं क्वेश्चंस का। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए all the best, keep studying, keep working hard.